नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मृत्युंजय कुमार झा। हम आपको बताने जा रहे हैं कि सोने और चांदी की कीमतें क्या आने वाले वक्त में बढ़ सकती हैं, इसी पर आज हम आपको बताने वाले हैं डिटेल में। तो ये, ये वीडियो आप पूरा देखिए, क्योंकि आपका पैसा लग रहा है भाई, और जब आप पैसा लगाएंगे, इन्वेस्टमेंट करेंगे, तो बहुत ज़रूरी है कि आप पूरे कंटेंट को बहुत ध्यान से, बहुत गौर से सुने, देखें, समझें। तो चलिए अब आते हैं मुद्दे पर। गोल्ड की बात हम कर रहे हैं, सिल्वर की बात कर रहे हैं। तो गोल्ड का भाव अभी अड़तालीस हज़ार के ऊपर है, दस ग्राम सोने का भाव, और चांदी का भाव चौहत्तर हज़ार के ऊपर है। आज हमने बहुत सारे मार्केट के एक्सपर्ट से बात की और सारे एक्सपर्ट से हमने ये जानने की कोशिश की कि इस मार्केट में ट्रेडर को क्या करना चाहिए, इन्वेस्टर को क्या करना चाहिए और कंज्यूमर को क्या करना चाहिए। तो पहले राय ट्रेडर के लिए सुनिए। ट्रेडर के लिए राय ये है कि जून के आखिर तक जो लोग थोड़ा सा शॉर्ट टू मीडियम टर्म के लिए ट्रेड कर रहे हैं, उनके लिए जून के आखिर तक गोल्ड का भाव पचास हज़ार रुपये तक जाने की संभावना है। चांदी का भाव अस्सी हज़ार रुपये के ऊपर जा सकता है, ये एक्सपर्ट्स का मानना है। तो मतलब जो ट्रेड कर रहे हैं, अगर वो इस लेवल पे अड़तालीस हज़ार के ऊपर के भाव पर गोल्ड खरीदते हैं या सिल्वर चौहत्तर हज़ार के आसपास खरीदते हैं, तो उनको अगले एक से डेढ़ महीने में गोल्ड का भाव पचास हज़ार रुपये और सिल्वर का भाव अस्सी हज़ार रुपये दिख सकता है। तो ये उनके लिए एक मुनाफे का ट्रेड हो जाएगा। जो लोग निवेश करते हैं गोल्ड में, जो इन्वेस्टर हैं, जो लंबे समय में जिनकी प्लानिंग है, उनके लिए एक्सपर्ट्स की राय ये है कि अगले आठ से बारह महीने में गोल्ड का भाव साठ हज़ार रुपये प्रति दस ग्राम तक जा सकता है। और चांदी का भाव, चांदी का भाव सुनकर तो आप चौंक जाएंगे और शायद आपको अभी यकीन भी ना हो। जी हाँ, चांदी एक लाख रुपए प्रति किलो के पार जा सकती है अगले आठ से बारह महीने में, ये मोटे तौर पर सारे एक्सपर्ट्स का मानना है। तो एक बड़ी तेजी गोल्ड और सिल्वर में आने वाली है, शॉर्ट टर्म में भी और अगले एक साल के भीतर भी। अब कंज्यूमर के लिए क्या है, तो जो लोग शादी के लिए गोल्ड खरीदना चाहते हैं, जिनके घर में आगे शादियां हैं या किसी को आपको गिफ्ट देना है, कोई और फंक्शन है, उसके लिए आप गोल्ड खरीदना चाहते हैं, उनके लिए एक्सपर्ट्स की राय है कि वो बिल्कुल देर ना करें और वो इस इंतज़ार में ना रहें कि आने वाले वक्त में गोल्ड के दाम कम होंगे तब गोल्ड खरीदेंगे। उनको तुरंत इस भाव पर गोल्ड खरीद लेना चाहिए, क्योंकि आगे उनको सस्ता भाव गोल्ड का नहीं दिखने वाला है, सस्ता गोल्ड नहीं मिलने वाला है। और अगर वो इस इंतज़ार में रहेंगे तो हो सकता है कि उन्हें और महंगा ही गोल्ड खरीदना पड़े। तो कंज्यूमर के लिए राय यह है कि वो इस वक्त गोल्ड खरीद लें, ट्रेडर भी अभी आप आ, आ, खरीद सकते हैं और जो इन्वेस्टर हैं वो तो खरीद ही सकते हैं। अब आप ये सोच रहे होंगे कि आखिर गोल्ड और सिल्वर के दाम बढ़ेंगे क्यों? बिल्कुल आ, आपके मन में ये सवाल आ रहा होगा और ये सवाल आना भी चाहिए। तो इसलिए बढ़ेंगे, इसको जरा गौर से सुनिए।
क्योंकि होता यह है कि जब दुनिया के आर्थिक हालात खराब होते हैं तो सुरक्षित निवेश के तौर पर गोल्ड की डिमांड बढ़ जाती है, लोग गोल्ड में पैसा लगाते हैं। अभी ये हो यही रहा है। अमेरिका के आर्थिक हालात को लेकर चिंता बनी हुई है और अमेरिका एक बड़ा फैक्टर होता है गोल्ड प्राइस को तय करने के पीछे। डॉलर कमज़ोर हो रहा है वहाँ पर। बॉन्ड यील्ड का जिक्र आप बार बार सुन रहे, रहे होंगे, तो बॉन्ड यील्ड में कमी आ रही है जो पहले बॉन्ड यील्ड बढ़ रहा था। तो ये सारे फैक्टर गोल्ड कीमतों के लिए बहुत पॉजिटिव हैं, इसलिए गोल्ड के दाम बढ़ेंगे। सुरक्षित निवेश के तौर पर गोल्ड की डिमांड बढ़ेगी और डॉलर कमज़ोर हो रहा है, उसका भी इंपैक्ट होगा। चांदी के दाम इसलिए बढ़ेंगे क्योंकि अब यूरोप में जो कोरोना के हालात हैं वो बहुत हद तक काबू में आ गए हैं। चीन की इकोनॉमी में रिकवरी आ गई है। चीन मेटल का सबसे बड़ा कंज्यूमर है, लिहाजा अगर मेटल की डिमांड बढ़ेगी, चूंकि चांदी को एक इंडस्ट्रियल कमोडिटी भी माना जाता है, तो अगर मेटल की डिमांड बढ़ेगी तो उसका फायदा चांदी की कीमतों को मिलेगा, क्योंकि 50% इस्तेमाल जो चांदी का है वो औद्योगिक इस्तेमाल के तौर पर होता है, इंडस्ट्रियल यूज होता है। लिहाजा अगर इंडस्ट्रियल डिमांड बढ़ेगी तो चांदी के दाम बढ़ेंगे। तो उसकी वजह भी पक्की है, मतलब ऐसा नहीं कि ये अनुमान हवा हवाई अनुमान है। जो अनुमान एक्सपर्ट ने हमें बताए हैं आ, उसमें साफ तौर पर वजह दी गई है कि जो दुनिया के आर्थिक हालात हैं अभी, जो इकोनॉमी को लेकर के हालात हैं, वो दोनों हालात गोल्ड के लिए और सिल्वर के लिए कीमतों के लिहाज से बहुत पॉजिटिव हैं और कीमतें यहाँ पर बढ़ सकती हैं। तो नोट कर लीजिए, जून के आखिर तक गोल्ड पचास हज़ार, सिल्वर अस्सी हज़ार, एक साल के अंदर गोल्ड साठ हज़ार और सिल्वर एक लाख रुपए। ये एक्सपर्ट्स के एक बड़े तबके का यही मानना है। मार्केट है, होने का तो कुछ भी हो सकता है, लेकिन फिलहाल ताज़ा हालात को देखते हुए देखते हुए ये बड़ा अनुमान सामने आ रहा है। नमस्कार, फिर मिलेंगे किसी नए कंटेंट के साथ।